Subscribe to our channel and press the bell icon. Good morning friends. We are going to learn Be Smart. Smart, smart एक एक्रोस्टिक है। एक्रोस्टिक क्या होता है? एक्रोस्टिक यानी सनत तौशी। अब स्मार्ट को अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो स्मार्ट का मतलब होता है specific, measurable, achievable, realistic, time bound. इसको एस एम ए आर टी से हम अलग-अलग करके भी पढ़ सकते हैं। Champions aren't made in gyms. अब यहाँ पर क्या कहा, कहा जा रहा है कि जो वर्जिश गाह है, जिम्स होते हैं, वहाँ पर चैम्पियंस पैदा नहीं होते, तैयार नहीं होते, बनते नहीं हैं। Champions are made from something they have deep inside them. और चैम्पियंस जो है वो कहाँ से बनते हैं? वो कोई उनके अंदर कोई अंदरूनी ख्वाहिश होती है शदीद। अब वो कौन सी ख्वाहिश होती है? डिज़ायर एक बहुत ही शदीद ख्वाहिश होती है। ड्रीम एक ख्वाब होता है। अ विजन एक नज़रिया होता है। They have to have the skill and the will. उनके पास न सिर्फ कोई बहुत ही बेहतरीन हुनर होना चाहिए, महारत होना चाहिए, बल्कि एक बहुत मुसम्मम इरादा या विल भी होना चाहिए। But the will must be stronger than the skill. लेकिन जो मुसम्मम इरादा है, हुनर है, अ, अ, अज़म है, वो हुनर से बेहतर होना चाहिए और मज़बूत होना चाहिए। Successful professionals thrive in the same manner. Successful कामयाब, प्रोफेशनल जो पेशेवर लोग होते हैं, thrive in the same manner, thrive यानी वो फ़रोग़ पाते हैं, पनपते हैं, बढ़ते हैं। We all have natural talents, और सबके पास फितरी टैलेंट होता है, बहुत ही ज़हानत होती है। If we use that, uh, talent to set our goal in life, अगर हम उस टैलेंट का इस्तेमाल करेंगे ताकि हम अपने, uh, ज़िंदगी के गोल अचीव कर सकें, we can easily get success in life. हम बाआसानी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। We shall not achieve our goals if we do not take action to achieve them. हम अपने जो हदफ है, गोल है, वो हासिल नहीं कर सकते अगर हम उसके ऊपर काम ना करें, उसे हासिल करने की जुस्तजू ना करें। Setting goals have two valuable assets. Goals यानी हदफ पाने के लिए जो है ये बहुत ही खुसूसी एक हमारे पास एसेट होता है। कैसा एसेट है? इस, इस पहलू को हमें नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, समझना चाहिए। A sense of originality and a stepping stone to illuminate the path. ये कैसा मामला है कि अगर आप किसी हदफ को, गोल को अगर पाना चाहेंगे तो आपको एक एहसास होना चाहिए। कौन सा एहसास? ओरिजिनलिटी का, यानी असलियत का। And a stepping stone to illuminate it, और एक राह आपकी रोशन करने वाला, मुनव्वर करने वाला, इल्यूमिनेट रोशन करना। स्टेपिंग स्टोन आमतौर पर लोग माइल स्टोन कहते हैं, यानी मील का पत्थर। अब स्टेपिंग स्टोन यानी हर कदम पर एक पत्थर होना चाहिए, एक निशाना होना चाहिए, एक हदफ होना चाहिए। Goals put one at the helm of life. अब जो हदफ होते हैं किसी की ज़िंदगी को वो किसी दौराहे पर खड़ा कर सकते हैं। Pursuing them acknowledges a better future situation, लेकिन उन्हें हासिल करने से मुस्तकबिल के अच्छे हालात आपके सामने आ सकते हैं। They help to steer a course of life rather than simply drifting along and getting and letting things happen. अब ये जो चीज़ें हैं, they help to steer, अब ये क्या करते हैं, स्टीयर करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। कहाँ तक आगे बढ़ाते हैं? They help to steer a course of life rather than simply drifting along and letting things happen. अब वो क्या कर रहे हैं, उसे स्टीयर कर रहे हैं, चैनलाइज कर रहे हैं, उसे बेहतर तरीके से आगे बढ़ा रहे हैं ज़िंदगी के दोराहे को। लेकिन ड्रिफ्टिंग, ड्रिफ्टिंग यानी बहना, आमतौर पर कश्तियाँ जो बहती है उसे आप अगर हवा के धारे पे छोड़ दिए तो उसी तरीके से चलती रहती है। तो यहाँ पर ड्रिफ्टिंग के मायने होते हैं एक धारे के साथ बहना। सेटिंग गोल्स में अपीयर इजी, अक्सर क्या होता है, हदफ देखकर हमें ऐसा लगता है कि बहुत आसान है, लेकिन बट लेकिन for some it is quite challenging. अक्सर क्या होता है, वो एक चैलेंज लेकर आते हैं। Fear of failure may be avoided in the absence of your any goals. क्या होता है, अक्सर हमें हारने का खौफ हो जाता है। Fear of failure may be avoided in the absence of goals. अगर आपके पास हदफ ना हो तो आप जो हारने का गम है या डर है उससे आप अवॉइड कर सकते हैं। After all one has to decide what one wants to achieve in the end. आखिरकार हमें तय करना है कि हमें अपनी ज़िंदगी में क्या पाना है। अगर हम इस बारे में सोच लेंगे तो हम ज़रूर उस चीज़ को पा सकते हैं, हासिल कर सकते हैं। टू अकम्प्लिश गोल्स, जब हम अपने जो हदफ है, गोल है, उसे कंप्लीट करने के लिए, अकम्प्लिश यानी पाने के लिए अगर हम कोशिश करेंगे, experts recommended a five step approach. जो एक्सपर्ट्स है, जो माहिरीन लोग हैं, उन्होंने क्या किया, पांच अलग अलग किस्म के स्टेप्स उसके लिए उन्होंने वहाँ पर हमें हमारे सामने पेश कर दिए हैं। Smart goals have a specific rubric. अब जो स्मार्ट स्मार्ट गोल्स होते हैं, यानी जो आ, ऐसे गोल्स जो बहुत ही बेहतरीन होते हैं, वो एक ख़ास किस्म की रूब्रिक, रूब्रिक क्या होती है, स्पेसिफिक रूब्रिक, ख़ास किस्म की एक नज़रिया होता है, एक उन्वान होता है, सुर्खी होती है, एक हेडलाइन होती है जो आपको पाना है। जैसे कि आपको जीतना है तो जीतना क्या है, एक सुर्खी आपके दिमाग में छप गई है कि आपको किसी भी हाल में जीतना है, आपको पचानवे फ़ीसद लाना है, तो ये भी एक किस्म की आपके दिमाग में छपा हुआ गोल है। सबसे पहला हिस्सा है एस का स्पेसिफिक। स्पेसिफिक यानी क्या है? एक मखसूस तरीक़ाकार है, एक ख़ास बात है। Involves identifying a specific area for improvement. इसमें क्या होता है कि एक ख़ास एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट आपको वहाँ पर समझना होता है। आपको पता रहता है कि एक मखसूस इलाके की तशख़ीस करना और उसको हासिल करने की कोशिश करना। The more specific the area the more refined the achievement of one's goal can be. अगर ख़ास कोई एरिया होगा, जैसे कि आपको मेडिसिन में जाना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, क्रिकेटर बनना है, तो आप उसके अंदर बहुत अच्छे से काम कर सकते हैं। It makes it easier to set parameters and work towards the goal. अब इससे क्या होता है कि आपको आसान हो जाता है उसके पैरामीटर्स तय करना। पैरामीटर्स क्या होते हैं? ये एक किस्म के पैमाइश होती है जो ख़ास आपको तय करना है। For example, it if it is building a house, what exactly is the capacity required and how long it can it stretch. अगर आपको किसी घर के पैमाइश या घर के बारे में अगर आपको हासिलात को देखना है तो आप क्या सम करेंगे कि वो घर कितना बड़ा है, उसमें कितने लोग रहेंगे, कितना बेहतर रहना चाहिए, इन तमाम चीज़ों को आप वहाँ पर देखने की, समझने की कोशिश करेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और हमारा हौसला बढ़ाइए। आपके एक लाइक से हमारा हौसला बढ़ता है और हम कोशिश करेंगे इसी किस्म के बेहतर वीडियो लाने के लिए। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।